मेरा नाम है Priyanka, आप देख रहे हैं इट्स सिंपल और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं TUITIONS के बारे में। बहुत बच्चों की ट्यूशन स्टार्ट हो गई हैं, कुछ बच्चों की ऑफलाइन स्टार्ट हुई हैं और कुछ बच्चों की ऑनलाइन। अब जिन बच्चों की ऑनलाइन ट्यूशन है उन्हें तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि घर पे बैठे-बैठे ही वो अपने वाईफाई या फिर इंटरनेट के पैक के थ्रू पढ़ाई कर सकते हैं और वो उनके लिए सेफ़ भी है। पर मेन प्रॉब्लम आती है ऑफलाइन ट्यूशन में। ऑफलाइन ट्यूशन दैट इज़ कि आपको अपने ट्यूशन सेंटर तक चल के जाना पड़ेगा और वहाँ जाके आप पढ़ाई करेंगे। बहुत बच्चे जा रहे हैं ऑफलाइन TUITIONS में, बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जिन्होंने OFFLINE TUITIONS खोल दिए हैं, जो बिल्कुल गलत नहीं है कि हाँ मतलब अगर कोई डिजीज़ फैल भी गई है तो भी पढ़ाई करना तो हम नहीं छोड़ सकते, पर इसका ये मतलब भी नहीं है कि सेफ्टी को ध्यान में ना रखा जाए। बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जिन्होंने खोले हैं और वो बच्चों की सेफ्टी के बारे में नहीं सोच रहे, क्योंकि जब किसी भी एज ग्रुप के बच्चे एक साथ आते हैं तो वो एक साथ बैठते हैं, बातें करते हैं और किसी ना किसी रीज़न के थ्रू इस चीज़ की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है कि डिस्टेंसिंग मेंटेन करना, हम सभी को पता है, लेट्स बी प्रैक्टिकल, इतनी देर तक कोई मास्क पहन के नहीं रह सकता, सांस नहीं आ रही होती, सफोकेशन हो रही होती है, तो कभी ना कभी किसी एक बच्चे ने भी उतारा और किसी एक को भी और किसी एक के थ्रू भी स्प्रेड होता है तो वो किसी के लिए भी अच्छा नहीं होगा। बट अभी इसमें भी कुछ ऐसे समझदार बच्चे हैं जिन्हें इस बात की फ़िक्र है कि ये डिजीज़ स्प्रेड ना हो, पर उनके पेरेंट्स नहीं मानते क्योंकि उन्हें पता है उनके बच्चे के लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है कुछ बनना लाइफ में, जो कि सही भी है, कुछ बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पर किस कीमत पे, किस चीज़ की कीमत पे, अपनी जान की कीमत पे। और बात यहाँ सिर्फ एक बच्चे की जान की नहीं होती, फिर यहाँ पे बात होती है सबकी जान की कीमत पे। जो भी तुम्हारे साथ पढ़ने आ रहे हैं, सपोज करते हैं उस एक बच्चे की इम्यूनिटी स्ट्रांग हुई, पर इसका क्या ये मतलब है अगर उस बच्चे ने बाकी सबको फैलाया तो उन सबकी भी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग होगी कि वो उन सबको बचा पाए? इस बात की गारंटी कौन लेगा? जब सभी बच्चे SCHOOL में एग्ज़ाम्स देने के लिए कतरा रहे हैं, कुछ बच्चों ने एग्ज़ाम्स नहीं दिए अपने, और काफ़ी ऐसे इंस्टीट्यूट्स भी हैं जिन्होंने कहा है आप अगले टाइम जब एग्ज़ाम्स होंगे तब आप दोबारा दे सकते हैं, कंसिडरिंग द फैक्ट कि अभी CORONA चल रहा है और एग्ज़ाम्स देना सेफ़ नहीं है। तो इसलिए जिसको एग्ज़ाम देना है, काफ़ी ऐसे इंस्टीट्यूट हैं, जैसे कि अगर मैं इग्नू की बात करूँ या फिर कुछ ऐसे कॉलेजेस हैं, S O L Delhi university वाले, उन्होंने ऑनलाइन एग्ज़ाम दिए हैं क्योंकि उन्हें पता है कि ये कितनी बड़ी प्रॉब्लम है। वो किसी भी चीज़ को लाइटली नहीं लेना चाहते कि किसी की जान जाए, राइट? तो क्यों ऑफलाइन ट्यूशन सेंटर्स ये समझने को तैयार नहीं है कि एक बहुत बड़ा रिस्क है? क्या दो पैसों के लिए अब इंसान ऐसे हो जाएगा कि उसे किसी की लाइफ की चिंता ही नहीं होगी? स्कूल्स तक बंद कर दिए गए हैं। आप सिचुएशन को समझें कि इस जहाँ पे मेन पढ़ाई होती है वो तक बंद कर दिया गया है, इसीलिए ताकि बच्चे सेफ रह पाएँ। पर हम क्या कर रहे हैं, हम अभी भी ऑफलाइन कोचिंग सेंटर्स खोले हुए हैं। This is what we do, we put the life of people we care the most in danger. और हाँ, डेफिनेटली कुछ बच्चे कहेंगे अब SCHOOL के एग्ज़ाम्स नहीं होंगे क्या? SCHOOL के एग्ज़ाम्स तो होंगे। इस ईयर भी जब CORONA बहुत ज़्यादा हाई हो रखा था तब भी प्रिकॉशंस के साथ हुए थे। एग्ज़ाम्स तो होंगे, पर क्या घर पे पढ़ाई नहीं करी जा सकती? अब कुछ बच्चे कहेंगे अपनी बात रखने के लिए कि हम ऑनलाइन ट्यूशन अफोर्ड नहीं कर सकते, तो हम क्या करें? ठीक है, ऑनलाइन ट्यूशन अफोर्ड नहीं कर सकते तो छोड़ दो ऑनलाइन ट्यूशन। ऑफलाइन जाना ज़रूरी है, इस बारे में बात हो रही है यहाँ पे। क्या हम वही किताबों से घर पे खुद से बैठ के नहीं पढ़ सकते? ऐसे बहुत बच्चों के एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे आपको जिनके पास किसी भी तरीके की ट्यूशन नहीं थी, फिर भी उन्होंने टॉप किया, फिर भी वो फर्स्ट आए। उन्हीं किताबों से पढ़ के, वही किताबें हैं जो आपको फर्स्ट ला सकती हैं। मटेरियल वही होता है सेम, बस पढ़ना आपको खुद से पड़ता है। ऑफलाइन और ऑनलाइन जाना मेन नहीं है, मेन है पढ़ाई करना जो खुद से होगी। इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको एक कहानी बताती हूँ। एक बार एक बच्चा था, वो रोज़ SCHOOL जाता था पढ़ाई करने के लिए, पर वो कुछ भी समझ नहीं पाता था, कुछ भी याद नहीं कर पाता था, कुछ भी लर्न नहीं कर पाता था। उसके टीचर ने एक दिन उसे बोला कि देखो, तुम्हारा SCHOOL आना ज़रूरी नहीं है, तुम्हारा ज्ञान को, विद्या को, नॉलेज को हासिल करना ज़्यादा ज़रूरी है। तुम्हारे पास आज चाहे लाइफ में कितनी ही प्रॉब्लम्स क्यों ना हो, अगर तुम पढ़ने का टाइम नहीं निकाल सकते और सिर्फ यहाँ पे शक्ल दिखाने के लिए आ जाते हो, तो तुम सही में नॉलेज को हासिल नहीं कर पाओगे। तुम्हें पढ़ाई को खुद से टाइम देना होगा। पढ़ाई सिर्फ, पढ़ाई विद्या को सिर्फ तभी हासिल किया जा सकता है जब एक इंसान पढ़ने के लिए तैयार हो, जब एक इंसान पढ़ाई करने के लिए माने, खुद से माने कि उसे पढ़ना है और खुद से एफर्ट्स करे, मेहनत करे, तब जाके कहीं वो पढ़ाई कर सकता है। पढ़ना सिर्फ हमारा मकसद नहीं होना चाहिए, हमारा मकसद होना चाहिए उसे समझना, उसे रियल लाइफ में अप्लाई करना। ज़िंदगी में हारने के कारण जो होते हैं ना, वो सभी के पास होते हैं। हमें हराने वाली सौ चीज़ें आएंगी लाइफ में, पर ये हम पे डिपेंड करता है कि हमें कुछ बनना है या नहीं बनना है। चाहे ट्यूशन है चाहे ट्यूशन नहीं है, पढ़ाई खुद से करनी होगी। इवेंचुअली सिर्फ यही एक सॉल्यूशन है। बुक्स लो, बुक्स खोलो और खुद से पढ़ना स्टार्ट कर दो। किसी और पे निर्भर मत रहो कि कोई और आएगा और तुम्हें पढ़ाएगा तब जाके तुम्हें समझ आएगा, फिर तुम याद करोगे। नहीं, खुद से पढ़ना शुरू करो, खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद उठाओ। दूसरों पे डिपेंडेंट जब तक रहोगे तब तक कभी भी कुछ नहीं कर पाओगे लाइफ में। और अब ये मैं उनके लिए भी बोल रही हूँ चाहे जिनके पास ऑनलाइन ट्यूशन ही क्यों ना हो। ऑनलाइन ट्यूशन से अब आपको क्या प्रॉब्लम है, कुछ बच्चे पूछेंगे। मुझे प्रॉब्लम नहीं है ऑनलाइन ट्यूशन से, मुझे ऑफलाइन से भी प्रॉब्लम नहीं है अगर आप बच्चों की सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए CLASSES ले रहे हैं तो। बट ये हमें भी पता है और आपको भी पता है कि सेफ़ नहीं है। चाहे हम कितनी बातें बना लें, कितना अपने आप को बहला लें कि सेफ़ है सेफ़ है, सब लोग मास्क पहन लेंगे और सैनिटाइज़र रख लेंगे और डिस्टेंस मेंटेन कर लेंगे, हम सभी को पता है सेफ़ नहीं है। कोई भी इतना परफेक्टली रूल्स को फॉलो नहीं कर सकता और ना ही कर पाया है कोई आज तक। तो ये हमने आइडल सिचुएशन बना रखी है अपने दिमाग में कि सब कुछ सेफ़ रहेगा और ऑफलाइन ट्यूशन को अटेंड करना सेफ़ है, जबकि सभी को पता है नहीं सेफ़ है और फिर भी लोग बच्चों को भेजने को तैयार हैं ट्यूशन सेंटर्स में। और ट्यूशन सेंटर वाले वो मना थोड़ा ना करेंगे, वो तो कहेंगे कि हाँ सेफ़ है, उनका क्या जा रहा है, उनका कुछ नहीं जा रहा, बस ज़्यादा से ज़्यादा इन्फेक्ट होगा तो कौन, टीचर्स, उस क्लास में बैठे हुए बच्चे, और जिसका मेन ट्यूशन सेंटर होगा वो तो अपने एसी रूम में बैठे होंगे कहीं पे सुरक्षित, उनको पता है उन्हें कुछ नहीं होने वाला। और अब ये जो मैं यहाँ पे बात कह रही हूँ ना, ये नेक्स्ट लेवल की बात है, हर कोई ये बोलने को तैयार भी नहीं होगा, पर जो ये आपको समझाना चाहता है वो सही में ये चाहता है कि आप घर पे रहें। अगर अभी के टाइम में लोग अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज रहे, अगर किसी को चोट लगती है, छोटी मोटी चोट, तो वो आज के टाइम पे हॉस्पिटल नहीं जाना चाहता ताकि वो इन्फेक्ट ना हो जाए। अभी सभी को इतनी नॉलेज भी है कि उन्हें पता है उन्हें सारा टाइम मास्क लगा के बाहर जाना है। हम कितने सारे सेफ्टी मेजरमेंट्स को ध्यान में रखते हुए चीज़ें कर रहे हैं अपनी लाइफ में, और एक भी गलती यहाँ पे एक्सेप्टेबल नहीं होगी, क्योंकि बीमारी ये नहीं देखेगी कि आप कितनी मेहनत कर रहे हैं अपने आप को बचाने के लिए, वो अपने आप को ज़िंदा रखने की कोशिश करेगी, खुद म्यूटेट होने की कोशिश करेगी। और रही बात ऑनलाइन ट्यूशन की, तो ऑनलाइन ट्यूशन में भी निर्भरता है, हम लोगों पे डिपेंड कर रहे हैं कि वो हमें पढ़ाएंगे। ऑनलाइन ट्यूशन से क्या आंखों पे स्ट्रेस नहीं पड़ता? बहुत पड़ता है, आंखें दर्द कर जाती हैं। और उसमें भी कुछ टीचर्स इतने ज़्यादा इनह्यूमन बनने लग जाते हैं, कहते हैं कि पाँच छः घंटे ऑनलाइन पढ़ने से कुछ नहीं होता। ऐसा नहीं होता, बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है आंखों पे। तुमने देखा होगा जो बच्चे बहुत ज़्यादा फ़ोन चलाते हैं क्या होता है, उनकी आइज़ में ऐसे ऐसे रेड कलर की नर्व्स दिखने लग जाती हैं, आइज़ में स्ट्रेन पड़ने लगता है। इसकी वजह से क्या होगा, चश्मा लग जाएगा, आंखें वीक हो जाएंगी। क्या हमें सारी बातें नहीं पता कि ऑनलाइन भी पढ़ना बहुत ज़्यादा इम्प्रैक्टिकल है एक लंबे समय के लिए, एक दो तीन साल के लिए अगर लॉन्ग टाइम में देखें इम्प्रैक्टिकल है, सही में कोई सॉल्यूशन नहीं है किसी चीज़ का। चाहे अगर एक दो घंटे पढ़ रहे हो तो, तो फिर भी ठीक है, per day one to two hours पढ़ रहे हो, पर मोस्टली बच्चे बहुत ज़्यादा ज़्यादा पढ़ाई कर रहे हैं ऑनलाइन भी। और आंखों में स्ट्रेन पड़ना, चश्मा लग जाना सिर्फ इतनी सी बात नहीं है, हम अपनी हेल्थ को भी, इम्यूनिटी को भी कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, जो कि फिर से हमें वहीं पे ले जाता है जहाँ से हमने शुरू किया था, डेंजर जोन की तरफ। तो सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन सिर्फ एक है और बहुत डिफ़िकल्ट भी नहीं है पर बहुत आसान भी नहीं है। और सॉल्यूशन ये है कि खुद से पढ़ना होगा आपको, खुद से पढ़ना शुरू करना होगा। बस किताबें खरीद लो, चाहे वो ई बुक के माध्यम से हो या चाहे पेपर बैक हो, किताबें खरीद लो जो भी तुम्हारा कोर्स है, और खुद से पढ़ना स्टार्ट करो, खुद पे विश्वास करो, ट्रस्ट करो, फेथ करो, और ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स के माया जाल में डूबे मत रह जाओ कि हमें फ्री में मूवी देखने को मिल रही है, हम तीन घंटे बर्बाद करके आते हैं यहाँ पे। नहीं, प्रॉपर दिन का टाइम टेबल बनाओ और पढ़ाई करनी शुरू कर दो। किसी और के लिए इंतज़ार मत करो कि कोई और हमें पढ़ाएगा तो हम पढ़ेंगे। वो ज़माना जा चुका है कोई और हमें पढ़ाएगा वाला। इट्स हाई टाइम नाउ कि आप इस बात को समझें कि आपको खुद से पढ़ाई करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है आपके टाइम में। किसी और पे निर्भर रहना, डिपेंडेंट रहना is not the right option now. चाहे मानो या ना मानो, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही मेथड्स अब हो चुके हैं पुराने। एक टाइम आता है जब स्पीशीज़ को इवॉल्व करना पड़ता है, परिवर्तन से होके गुजरना पड़ता है और जो उस परिवर्तन को एक्सेप्ट नहीं करता ना, वो आगे बढ़ नहीं पाता। डार्विन की थ्योरी तो सुनी ही होगी आप सभी ने, फिटेस्ट फॉर द सर्वाइवल, जो कि इवॉल्व करेगा, खुद को बदलने को तैयार होगा, खुद को चेंज करने को तैयार होगा, वही ज़िंदा रह पाएगा और वही ज़िंदगी में भी आगे बढ़ पाएगा। तो खुद को बदलो। और मैं खुद ऑनलाइन वीडियोस बनाती हूँ पढ़ाई की, एजुकेशन की। अगर मैं ये बात कह रही हूँ कि ऑनलाइन पढ़ने से आइज़ पे स्ट्रेस पड़ता है और ऑफलाइन तो अभी कोई ऑप्शन ही नहीं है, ऑफलाइन को तो भूल जाओ। ऑफलाइन चाहे इंस्टीट्यूट्स ने खोल दिया है ये कह के कि सेफ़ है, वो तो बिल्कुल ही अनसेफ है डेफिनेटली। ऑनलाइन भी कुछ बच्चे पढ़ रहे हैं, आइज़ पे स्ट्रेन पड़ता है। अगर उसको हम मिनिमाइज़ करें एक या दो घंटा डेली तो भी ठीक है, पर लॉन्ग टर्म के लिए ऑनलाइन भी ठीक नहीं है, आइज़ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेन पड़ेगा। मैं खुद अगर ऑनलाइन वीडियोस बनाती हूँ और ये बात बोल रही हूँ कि ठीक नहीं है, तो डेफिनेटली कुछ तो बात होगी ना इसमें। और आप इतने समझदार हैं खुद से कि इस बात को समझ पाएँ। डेफिनेटली बहुत ऐसे बच्चे होंगे जो बहुत देर तक फ़ोन पे वीडियो गेम्स खेलते होंगे या, या फिर बहुत देर तक फ़ोन चलाते होंगे। बिल्कुल उसी तरीके से जब वो छोटा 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 लिखा हुआ टेक्स्ट, मैंने खुद ऐसे बहुत बार पढ़ाई करी है, ऑनलाइन हम पढ़ रहे होते हैं तो आइज़ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेन पड़ता है और इवेंचुअली सर में भी दर्द होने लग जाता है। तो वो भी ऑनलाइन ट्यूशन भी चाहे ले भी रहे हो तो भी मिनिमाइज़ करनी पड़ेगी, लॉन्ग टर्म के लिए ठीक नहीं है। असलियत को देखना शुरू कर दो, उसे एक्सेप्ट करना शुरू कर दो और इवॉल्व करना शुरू कर दो, क्योंकि जो परिवर्तन को एक्सेप्ट नहीं करेगा वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। अगर लाइफ में कुछ करना है तो किसी और पे निर्भर ना होके खुद पे विश्वास करना होगा। खुद से पढ़ाई करनी शुरू कर दो, किसी और के लिए इंतज़ार मत करो कि कोई और आएगा और तुम्हें राह दिखाएगा और फिर जाके कहीं तुम स्टार्ट करोगे पढ़ना, ये मत करो, ठीक है। तो I hope and I really do कि आप इस बात को समझें कि ऑफलाइन ट्यूशन तो कोई सॉल्यूशन है नहीं बिल्कुल भी। अभी के टाइम पे बहुत ही इररिस्पॉन्सिबल होगा किसी भी बच्चे का ऑफलाइन TUITIONS अटेंड करना। ऑनलाइन अगर कर भी रहे हो तो उन TUITIONS का टाइम डिसाइड कर लो कि दिन में दो या तीन घंटे से ज़्यादा हम TUITIONS नहीं अटेंड करेंगे या फिर फ़ोन नहीं चलाएंगे, क्योंकि आइज़ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेन पड़ेगा, हेडेक हो सकता है, वर्स इफ़ेक्ट हो सकते हैं और उस स्ट्रेन की वजह से हो सकता है कि हमें चश्मा भी लग जाए। इसीलिए बेस्ट यही है, अगर टाइम को यूज़ कर रहे हो तो उसको सही से यूटिलाइज़ करो। हर चीज़ का एक प्लान बनाओ, प्रॉपर टाइम टेबल बनाओ कि क्या-क्या करना है। ऑनलाइन ट्यूशन अटेंड कर रहे हो तो अपने ट्यूशन वालों को जो ऑनलाइन TUITIONS ले रहे हैं उन्हें सजेस्ट करो कि एक घंटा पढ़ाई कराएं, दो घंटे की ब्रेक दे दें, फिर एक घंटा पढ़ाई कराएं, फिर दो घंटे की ब्रेक दे दें, ताकि आइज़ पे स्ट्रेन ना पड़े इतनी देर पढ़ने से। और सॉल्यूशंस खुद निकालने होंगे, कोई और नहीं आएगा इन सॉल्यूशंस को निकालने के लिए तुम्हारे लिए। जब तक तुम खुद पे ध्यान नहीं दोगे और खुद से चीज़ों को बदलने की कोशिश नहीं करोगे ना, तब तक कुछ नहीं हो पाएगा। हमेशा ये सोचते रहना कि कोई और हमारे लिए कुछ करेगा, कोई और ये सॉल्यूशन निकाल देगा, ये सही नहीं है। डिपेंडेंट होना छोड़ दो अब और खुद से पढ़ना शुरू कर दो, ठीक है। अब अपना टाइम वेस्ट ना करते हुए पढ़ाई करना शुरू कर दो, ठीक है। तो ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है।